Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plants space. आज आप लोग सोच रहे होंगे कि पता नहीं हम ये प्लांट्स की जगह क्या लेकर बैठ गए हैं। तो आज हम आपसे शेयर करेंगे गिलहरी के बच्चे के लिए छोटा सा घर कैसे बनाएं, क्योंकि काफ़ी दिन से कमेंट्स आ रहे थे कि गिलहरी के बच्चे का छोटा घर बनाकर आप हमें दिखाइए। और कल ही एक कमेंट आया है कि एक गिलहरी का बच्चा है, जब वो हाथ में बैठता है तो वो काफ़ी ठंडा रहता है, तो ये उसके लिए अच्छा नहीं है, वो मर सकता है। तो वही आज हम आपको बताएंगे कि कैसे उसके लिए घर तैयार करें। तो ये हम इसको आज छोटी सी गिलहरी का बेबी मानेंगे और ये एक बास्केट लेंगे। अगर ज़्यादा छोटे बच्चे हैं यानी कि आंखें नहीं खुली हुई हैं तो छोटी सी बास्केट में ही काम चल जाएगा, और अगर ज़्यादा बड़े बच्चे हैं तो उसके लिए हम आगे बताएंगे। तो ये बास्केट लेनी है और बास्केट की जगह आप कोई भी खाली जूते का डब्बा यानी कोई भी शू बॉक्स आप ले सकते हैं। और इस तरह से कोई भी वुलन क्लोथ अगर आपके पास है, गर्म कपड़ा है, कोई भी पुराना कपड़ा चलेगा, ये नहीं है कि आपको नया कपड़ा ही लेना है। कोई भी स्वेटर है पुराना जो बेकार हो चुका है, और इस तरह से रुई लेनी है। रुई हमारे पास अभी जो खुली हुई रुई होती है वो नहीं है, ये कॉटन बॉल्स हैं, तो इसी को ही हम प्रयोग करके आपको दिखाएंगे। तो आप कोई भी नॉर्मल रुई जो होती है वो आप ले सकते हैं इस तरह से। और छोटे-छोटे कपड़ों के टुकड़े भी आप ले सकते हैं, पीसेस जो होते हैं गर्म कपड़े हैं उनके छोटे-छोटे पीस कर लीजिए आप। और इस तरह का कोई अगर आपके पास ऊन का बुना हुआ कोई स्वेटर है या इस तरह से कोई कैप है तो ये बहुत अच्छे से वर्क करता है, क्योंकि इसमें गर्माहट बनी रहती है। एक बार गिलहरी जब हम कपड़े सुखाने के लिए ऊपर डालते हैं तो उसमें एक हैंड ग्लव था जो कि गिलहरी ले गई थी, वो काफ़ी ढूंढा, नया था, मिला ही नहीं। फिर काफ़ी दिन बाद पता चला कि वो गिलहरी अपने घर ले गई थी और उसमें उसने अपने बच्चों को रखा हुआ था। तो वही हम आपको बता रहे हैं कि अगर आप इस तरह का कोई कैप लेते हैं जो कि ऊन का बुना हुआ है या कोई स्वेटर है तो वो बहुत अच्छे से वर्क करता है। और इसमें आप रुई रख दीजिए, कॉटन रख दीजिए और कुछ कपड़े के छोटे-छोटे पीसेस रख दीजिए। मान लीजिए गिलहरी का बच्चा है तो ये इस तरह से इसमें छुपकर बैठ जाता है, वो अपने आप ही अपने अकॉर्डिंग जो गर्माहट है उसको बना लेता है। और ऊपर से इस तरह से जो कॉटन सॉरी जो वूलन क्लोथ है या जो भी शॉल है आपके पास उसे इसको कवर कर दीजिए। कवर करने के लिए आप थोड़ा सा साइड से जगह खोला रखिए जिससे एयर पास होती रहे, क्योंकि नहीं तो जो गिलहरी है उसका दम घुट सकता है, तो वो सही नहीं है। इसलिए थोड़ा सा साइड से हल्का सा, जिससे ज़्यादा हवा ना जा पाए ठंडी, थोड़ा सा जिससे फ्रेश एयर अंदर जा पाए तो वो ठीक रहेगा। तो इस तरह से तो आप उन बेबीज़ का घर बना सकते हैं जो ज़्यादा छोटे हैं, जिनकी आंखें खुली हुई नहीं हैं या जो ज़्यादा उछल कूद नहीं करते हैं, हमेशा सोते रहते हैं, तो उनके लिए इस तरह का बास्केट का घर ही काफ़ी रहता है। तो देखिए इस तरह से जो छोटा बेबी होगा वो उसमें छुपकर अपने आप ही बैठ जाएगा। और अपने अकॉर्डिंग आप इसमें थोड़ी सी रुई और ऐड कर सकते हैं या थोड़े से कपड़े जो हैं, कॉटन क्लोथ जो हैं, उनको आप कट कर सकते हैं, एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं इसमें। ये केवल एक छोटा सा आइडिया था, तो अगर अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, क्योंकि काफ़ी दिन से कमेंट्स आ, आ रहे थे तो हमने सोचा इस पर एक वीडियो शेयर करना ज़रूरी है।
जब हम गिलहरी के बारे में जानकारी देते ही हैं तो। और अगर ज़्यादा बड़ा बेबी है वो बाहर निकल आता है बास्केट से, तो आप इस तरह का कोई भी कार्टन ले सकते हैं या कोई भी, जैसे ये मिक्सी का एक बॉक्स है जिसमें मिक्सी आई थी, तो उसमें हम इसको जो एक वुलन कोई भी आप स्वेटर ले सकते हैं या कोई भी स्वेट शर्ट है वो आप ले सकते हैं पुरानी। ये ज़रूरी नहीं है कि नया ही लेना है सारा सामान। ये एक पुराना स्वेटर है जिसको आप सबसे पहले अंदर की तरफ इस तरह से रखिए और फिर इस जो बॉक्स है इसको हम कवर कर देंगे इसी स्वेटर से। तो ये क्या है, गर्माहट को बनाए रखेगा और जो बाहर से ठंडी हवा इस बॉक्स पर लगेगी वो इसको कवर कर लेगा, जैसे ये स्वेटर, तो फिर वो गर्म रहेगा। तो ये बहुत अच्छा घर बन जाता है। और इसी तरह से ये रखा हुआ भी बुरा नहीं लगेगा और इसको साइड टेबल पर आप इजीली रख सकते हैं अपने रूम में ही। और अगर गर्मियां हैं तो आप ऐसे ही घर बना सकते हैं, बस पंखे में यानी फ़ैन के नीचे नहीं रखना है इस घर को, इसका आप ध्यान रखिए जब गर्मियां होती हैं तो। तो ये बहुत अच्छे से जो गिलहरी का बेबी है इसमें इजीली रह सकेगा। और कोई भी जैसे स्टोल अभी हमने आपको उस पर बताया है बास्केट पर रखकर, ऐसे ही कोई शॉल या स्टोल आप ऐसे ही इसमें अंदर रख दीजिए तो वो भी। और ये ज़रूरी नहीं है कि आपको बार-बार उसको देखना है, वो अपने आप ही जगह बना लेता है। जो छोटे बेबीज़ होते हैं वो गर्माहट को अपने आप ही ढूंढ लेते हैं और अपने आप ही उसमें अपने आप छुप कर बैठ जाते हैं। तो ज़्यादा परेशान नहीं होना है, बस आप उसमें गर्म कपड़े डाल दीजिए इस तरह से और बस जो बेबी है वो ईज़िली इसमें गर्माहट उसको मिलती रहेगी। और ऊपर से हल्का सा इस तरह से कवर कर देना है और कवर पूरा नहीं करना है इसको, साइड से जैसे हमने बास्केट में बताया ऐसे ही इसमें कार्टन में साइड में आपको थोड़ी सी जगह रहने देनी है। तो इस तरह से भी आप छोटा सा घर बना सकते हैं। अगर घर अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और कोई क्वेरी है अभी भी तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। आज गार्डन में कोई काम नहीं था क्योंकि कल सुबह सात बजे बारिश हुई थी, जिससे प्लांट्स में काफ़ी ज़्यादा नमी है और कल तो हल्की सी धूप निकली थी, लेकिन आज काफ़ी ज़्यादा बादल से हैं तो मौसम भी ज़्यादा अच्छा नहीं है, काफ़ी ठंड भी हो रही है। तो हमने सोचा आज क्यों ना आपसे ये वीडियो शेयर करते हैं। कल भी कमेंट आया था इसको लेकर, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि आप लोग ऐसी ऐसी बातें लिख देते हैं कि आप जल्दी बताइए नहीं तो जो Squirrel बेबी है वो मर जाएगा। तो ऐसी बात नहीं है, आप उसका ध्यान रखिए। इस तरह से आप उसके लिए घर तैयार कीजिए, मिल्क दीजिए उसको, ऐसे नहीं मरेगा बेबी जब आप लोग इतनी केयर करते हैं तो। और कभी भी कोई परेशानी आए तो हम जल्दी से जल्दी आंसर करने की पूरी कोशिश करते हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया कीजिए। तो देखिए बन गया है इतना खूबसूरत घर जो कि देखने में भी अच्छा लग रहा है, रखा हुआ भी बुरा नहीं लगेगा। और आप भी इस तरह का घर ज़रूर बनाइए अगर आपके पास Squirrel बेबी है तो। तो ये केवल एक आइडिया था, आप अपने अकॉर्डिंग भी इस तरह से घर बना सकते हैं। Thank you.